संकल्प का एक ही विकल्प, जिद जीत की। हेलो my dear students, कैसे आप सभी लोग? मैं Laljeet Yadav आप सभी का Kirtiman Academy यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। My dear students, जैसा कि आप जानते हैं कि इस समय हम लोग PET Special में ग्राफ के बारे में अध्ययन कर रहे हैं, तो कंटिन्यू हम इस पर आपको क्लासेस दे रहे हैं। पीछे आपकी दो क्लास जा चुकी है जो कि आपकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थे पेट के, तो आज हम आपके लिए ग्राफ पर पार्ट थ्री लेकर के आए हैं। आइए तत्काल हम लोग आपकी काम की, अपने काम की शुरुआत करेंगे, क्योंकि आप सभी जानते हो time is money and time is power. समय ही पैसा है और समय ही शक्ति है। तो देखेंगे आज का पहला ग्राफ हमारे लिए क्या है। कहा गया कि एक विद्यालय में लड़के और लड़कियों की संख्या क्या दी गई है, संख्या विभिन्न वर्षों में निम्नलिखित है। ये वाला जो संकेत आपका लड़कों को इंडिकेट करेगा और ये वाला संकेत आपका लड़की को दिखाएगा। यहाँ पर ये पूरा डेटा आपने देख लिया, बाकी ये सारे वर्ष लिखे गए, ये आपको क्लियर हो गया। पहला प्रश्न ये है, वर्ष 2012 में लड़के और लड़कियों का लगभग औसत कितना था? 2012 स्पेशली आपको ये नज़र आ रहा होगा। अगर 2012 की बात हम यहाँ से करेंगे तो निश्चित तौर पे आप देखिए ये डेटा कितने पर है भाई, तो ये डेटा आपका 100 पर है, तो ये डेटा कितने पर है आपका 200 पर हो गया ये। तो औसत क्या होता है, राशियों का योग और बटे राशियों की संख्या होती है। तो आप यहाँ सीधे 100 और प्लस 200 बटे में कितना करिए, 2 करिए, 300 का आधा कितना आएगा, 150 आ जाएगा। यही आपके क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए भाई सभी लोग फटाफट देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड। अपने ग्राफ का सेकंड क्वेश्चन ये कह रहा है कि वर्ष 2011 में लड़कों का, किसका, लड़कों का वर्ष 2013 में लड़कियों से अनुपात क्या है, ये मेरा प्रश्न है। अब आप देखिए 2011 आपके पास ये है और 2011 में लड़कों की बात करें तो डेटा कितने पर है, 200 पर। कितने पर है ये, 200 पर है। चलो इसके बाद 2013 की बात करो तो 2013 में लड़कियां, अगर 2013 में हम लड़कियों की बात करें तो बताओ लड़कियों का रेशियो कितने पर चला गया ये 2013 में, तो 2013 में सेकंड वाला हमारा लड़की को इंडिकेट कर रहा होगा और ये देखने में आपको लग रहा होगा 250 के आसपास जाएगा। तो आपको यहाँ पे प्रश्न का उत्तर देने में कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। तो 200 और अनुपाते में 250 हो जाएगा। काटिएगा तो आपको पता है कि 25 अट्ठे हो जाएगा, 25 दहा में 200, तो दो चौक आठ, दो पच्चीस दस, चार अनुपाते पाँच आपके इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए भाई हम सब अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। सवाल ये है कि किस वर्ष विद्यालय में लड़कों की संख्या में सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई है। हमारा पहला डायग्राम लड़कों का है, यानी लड़कों का ये है और ये कहा जा रहा है कि कौन सा ऐसा वर्ष है जबकि लड़कों की संख्या में सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई है। अब आप ही बताएं, यहाँ पे 100 है, ये 300 है, यहाँ पर भी ये 100 के आसपास, फिर ये आप देखें 300, फिर यहाँ पे गौर करें तो 400 के आसपास चला गया, फिर ये देखिए 300 के आसपास आया। यहाँ पे अगर सबसे ज़्यादा वृद्धि की बात की जाएगी तो आपको ये पता चलेगा 100 से 300, यानी यहाँ पे सीधे 200 की वृद्धि है। बाद में फिर इतनी वृद्धि कहीं और नज़र नहीं आती, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। 2011 आपका आंसर हो जाएगा। चलिए भाई, हम सब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखेंगे कि हमारे ग्राफ का ये अगला क्वेश्चन क्या रहा। इस क्वेश्चन में कहता है कि अगर आप ध्यान दीजिए, कितने वर्षों में विद्यालय में लड़कियों की संख्या, खास बात यह है एक समान रही है, ये प्रश्न है। अब यहाँ पे आप सब गौर करें, 2011 में आप देखिए, फिर आपको 2013 में देखना होगा, फिर आपको 2015 में देखना होगा। तो देखिए यहाँ पे गौर करिए, 2011 में कितनी है, 200। फिर इसके बाद गौर करिए 13 के पास भी इनके पास कितने 200 आएंगे। फिर आप 15 की बात करिए तब भी कितने आते हैं ये 15 में आप देखिए ये डेटा। तो ऐसी कंडीशन में ये थोड़ा सा डायग्राम आगे पीछे बच्चों ध्यान देना, तो ये आपके पास तीन के तीनों सालों में नज़र आएगा। तो 2011, 13 और 15 में लड़कियों की संख्या एक समान रही है, यानी 2011, 13 और 15, ये रहा आपके क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। और कैसी चल रही है आप सबकी तैयारी? देखो तालिका वाला पूरी क्लास हमने पढ़ा दी है, तो सारी प्लेलिस्ट भी बनवाई, आप सभी लोग उसको अच्छी तरीके से देखिए और समझिए। साथ ही साथ फटाक से सभी लोग कमेंट जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक करिए और शेयर जरूर करिए ताकि अधिक से अधिक विद्यार्थियों को इसका लाभ मिल सके। कम समय में आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें तैयार कर पाओ, यही हमारा उद्देश्य है। चलिए भाई, और इसके अलावा आपके मैथ के भी सारे टॉपिक जा रहे हैं वन बाय वन, आप उस पर भी अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिए। ऑफलाइन ऑनलाइन जिस भी रूप में आप पढ़ सकते हो पढ़ते रहो, बस एक ही उद्देश्य। फिलहाल आपके सामने ग्राफ एक अगला है और इसमें पहला प्रश्न देखने से पहले यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन है। दिए गए वर्षों में एक कंपनी द्वारा अर्जित लाभ ये रुपए करोड़ में दिखाए गए हैं, तो दिक्कत आपको कोई नहीं है। ये सारा नीचे वर्ष आपका दिया गया है और ये सारा रुपए का डिटेल दिया गया, किसको कितना हमें मान लेना होगा। सबसे पहले मैं क्वेश्चन नंबर वन आपके साथ डिस्कस करूंगा। कहता वर्ष 2003 में इस व्यक्ति की जो आय है वो कितनी, 60 करोड़, और ये इसके अंतर्गत क्या दिया गया भाई, लाभ दिया गया है। ये ना भूलना कि इसमें जितना भी डाटा आप देख रहे हो सारा का सारा क्या है, लाभ का है।
फिलहाल इन्होंने आय बता दी 60 करोड़ 2003 में। कहते हैं उस वर्ष का खर्च 2005 के खर्च के बराबर रहा हो तो 2005 में कंपनी की आय कितने करोड़ रुपए थी 2005 में। अब आप हमें बताओ 2003 में इनकी 60 करोड़ की आय है तो 2003 में इनका लाभ कितना है, 20 करोड़ का है। तो 60 में से 20 करोड़ अगर आप घटा दें तो बचेगा कितना, 40 करोड़ इनका ही बच जाएगा। और 2005 का जो इनका खर्चा है, 2005 का खर्चा वो कितना है, 40 करोड़ का है। तो 40 में 40 जोड़ दीजिएगा तो निश्चित तौर पर इनका 2005 की जो आय आ जाएगी वो कितनी आएगी, 80 करोड़ आएगी। ये रहा आपका करेक्ट आंसर। चलिए भाई हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। तो आप सब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तुरंत आपके लिए ये रहा। अगर हम इस नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे तो आपको यहाँ दूसरा सवाल में ये लिखा गया कि दिए गए वर्षों में एक कंपनी द्वारा अर्जित लाभ, तो आपको पता ही है, कहता है वर्ष 2007 में 60 करोड़ का खर्चा है, ठीक है, तो उस वर्ष उसकी आय कितनी थी ये सवाल है। मुझे बताओ 60 करोड़ का खर्चा 2007 में, तो ये भी साथ में बता दीजिए इनका लाभ कितने का है, 55 करोड़ का है। तो भाई अगर 55 में हम 60 को जोड़ देंगे तो आप नो डाउट कितना बताओगे, 115 करोड़, और 115 करोड़ ये आपके प्रश्न का क्या है, ये आंसर है। चलिए भाई अगले क्वेश्चन पर आ जाइए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहता है कि कौन सा वर्ष है जिसमें लाभ में हुई प्रतिशत वृद्धि, तो लाभ में हुई प्रतिशत वृद्धि, और ये कहते हैं उससे पिछले वर्ष, तो ये है उससे पिछले वर्ष की तुलना में सबसे अधिक थी। अगर मैं ग्राफ को ही देख लूं तो आपको एक बात समझ में आएगी, 2004 की तुलना में और 2003 में सबसे ज़्यादा देखो वृद्धि आपको नज़र आ रही मेरे भाई। अब अगर आपसे एक बात मैं कहता हूं कि 2004 में कितने, तो आप बताओगे 50, और 3 में कितने हैं, 20 हैं। अब अगर यहाँ से वृद्धि निकालनी है तो आप 50 में से 20 को घटा दीजिएगा, 30 आ जाएगा, और बटे में 20 कर दीजिए, गुणे 100, 20 पच्चे में 100 और 3 पच्चे 15, तो आपका 150 यानी 150 आ जाएगा। तो यानी इसका जो आंसर हम देंगे, कौन सा ऑप्शन चुनेंगे भाई, ऑप्शन नंबर डी हमारे प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो डी का मतलब ताव से क्या कहेंगे, 2004 आपका उत्तर हो गया। कौन सा, 2004। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग बात करते हैं। अब आपका समय बचे my dear, इसी नाते हमने आपके लिए ये सिस्टम रखा है कि आप स्क्रीन पर करिए ताकि कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा सवाल कर पाएँ। उम्मीद है कि मेरा ये प्रयास आप सबको अच्छा लग रहा होगा। आपको सच में कैसा लग रहा है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए।
देखता हूं कि आपका आपका अगला सवाल यानी इस ग्राफ पर चौथा प्रश्न क्या है। कहता है कि 2006 में इनकी आय 120 करोड़ की है, उस वर्ष का लाभ कितने प्रतिशत निकटतम पूर्णांक में आप सभी को बता देना होगा। 120 करोड़ की आय कब की है ये? 2006 की। अब आप 2006 पे गौर कीजिएगा तो 2006 में इनका लाभ कितना है? 50 करोड़ का है। अब अगर परसेंट बताना है तो 50 और बटे में 120 कर दीजिएगा, इंटू आप 100 कर दें। आप सभी जानते हो काटना पीटना है तो आप कर दीजिएगा चालीस तिया एक सौ बीस हो जाएगा, या बीस से कर दीजिएगा, बीस छक्के एक सौ बीस हो जाएगा, बीस पच्चे में सौ हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा पाँच पच्चे पच्चीस, तो दो सौ पचास, दो सौ पचास बटे छः, छः चौक चौबीस, एक पच्चीस और छः का नाम छः इकतालीस, इकतालीस पॉइंट समथिंग, यानी आपके प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? विकल्प सी हो जाएगा, छेद है। तो लगभग में आप इकतालीस परसेंट इसका उत्तर ले लेंगे। चलिए भाई हम सब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, और इस बार याद रखिए पेट पास नहीं टॉप करना है, टॉप करना खटाखट सारे लोग प्रयास करते रहो मेरे भाई। क्या हुआ सवाल? कहता है पिछले वर्ष की तुलना में 2009, पिछला वर्ष तब क्या हो जाएगा? 2008 हो जाएगा। और क्या लाभ प्रतिशत कितने परसेंट रहा है, ये लाभ प्रतिशत में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, मेरा प्रश्न ये है। अब अगर मैं इस क्वेश्चन को लेके आपको थोड़ा सा समझा दूं तो आप हमें इतनी सी बात बता दो कि अगर हम पिछले वर्ष की बात कर रहे होंगे तो आप गौर करिए 2009 में आ रही है। आप हमें बताओ 2009 में इनका कितना 75 है, 2008 में कितना है 70 है, तो आप ही बताओ क्या लिखोगे। सीधे पाँच का डिफरेंस है तो पाँच पाँच बटे में सत्तर कर दीजिए, गुणे सौ करिए, जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा और ये पचास पचास बटे में सात कर दो, सभी जानते हो सात सत्ते उनचास हो जाएगा, एक पचास, सात परसेंट लगभग बिना हल किए आपके प्रश्न का उत्तर आ जाएगा। वैसे सात दशमलव एक चार परसेंट आएगा, इसको अगर अप्रॉक्सीमेट लिखेंगे तो सात के पास हमारा पहुंच जाएगा। डियर स्टूडेंट, आज की जो ग्राफ हमारे पास थी जिसमें आज हमने बहुत ही शानदार सवालों को सॉल्व किया है, पेट के लेवल के लिए बेहतरीन क्वेश्चन थे। आज हमने इस भाग में इन सवालों को देखा। उम्मीद करता हूं कि आपकी परीक्षा के लिए बड़े उपयोगी होंगे, आप इसका लाभ उठा पाएंगे। प्रिय विद्यार्थियों, अगर आपको हिंदी और रीजनिंग की भी पेट की कंप्लीट तैयारी करना है तो आपको कहीं और नहीं जाना है। हमारा दूसरा यूट्यूब चैनल है Kirtiman Academy ऑफिशियल। अगर आप पहले से इसे जुड़े हैं तो नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर आप दबा दें ताकि जितनी भी क्लासेस जाती आप उसको अच्छे से तैयार कर पाएँ। अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो आप Kirtiman academy official YouTube channel से जुड़िए, जहां पर रीजनिंग और हिंदी पेट के अलावा भी बहुत सारी क्लासेस पड़ी हैं। उन सारी क्लासेस को लीजिए, पढ़िए। मेरा एक ही सपना, भारत के हर व्यक्ति के पास कम से कम एक सरकारी नौकरी हो।
बाकी वो बिजनेस वगैरह के माध्यम से इस दुनिया के हर सुख को प्राप्त कर सके। इन कामनाओं के साथ आप पेट में बहुत अच्छा करोगे। हम आपसे ग्राफ के अगले पार्ट में मिलेंगे। तब तक आप सब पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।